ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ekadashi का उपाय बताने वाला हूँ। ekadashi के दिन किस प्रकार से भगवान विष्णु की पूजा करनी है जिससे आपकी मनोकामना पूरी हो। jaya ekadashi है, बड़ी ekadashi है, कई राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। पुत्र धन प्राप्ति के लिए एक चीज़ आपको भगवान के सामने से जरूर खानी है, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। ekadashi का दिन भगवान विष्णु का दिन होता है और भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त हो जाए तो पुत्र धन की हर मनोकामना पूरी हो जाती है, क्योंकि भगवान विष्णु प्रसन्न तो माता लक्ष्मी प्रसन्न। सुबह स्नान करने के बाद में सबसे पहले आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है, फिर लड्डू गोपाल जी को स्नान कराना है। स्नान का जल है पूरे घर में छिड़कें, थोड़ा सा जल पीने के लिए रखें। भगवान के सामने केले का फल और ग्यारह तुलसी के पत्ते ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए चढ़ाएं। भगवान के सामने पंचमेवा रखें, मक्खन मिश्री रखें, भगवान सामने दीपक जलाएं, चंदन का टीका लगाएं और भगवान के सामने बैठ करके jaya ekadashi की कथा का श्रवण करें। उसके बाद में महाकाल भोलेनाथ का अभिषेक करें। तुलसी माता के सामने भी दीपक जलाएं और भगवान के सामने आप प्रार्थना बोलते हुए निवेदन करें कि प्रभु मेरी यह इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है, आप हमें आशीर्वाद प्रदान करें। महिलाएं तुलसी माता की पूजा जरूर करें, स्पर्श ना करें, आरती करें, तुलसी माता के सामने प्रार्थना बोलें, एक धागा तुलसी माता को समर्पित करें, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान शिव का अभिषेक करते समय भी आप अपनी इच्छा बोलेंगे और नंदी जी के कान में अपनी मनोकामना बोलेंगे। गौ माता की पूजा, ekadashi के दिन गौ माता की पूजा का बड़ा महत्व होता है। जो व्यक्ति गौ माता का पूजन करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। धन बढ़ता है, सुख समृद्धि बढ़ती है, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाते हैं। सभी उपाय करने के बाद में भगवान के सामने रखा हुआ तुलसी पत्र, पंचमेवा और केले का फल मंत्र जाप करते हुए जरूर खाना चाहिए। इसमें भगवान का आशीर्वाद होता है और शक्ति प्राप्त होती है। अपनी इच्छा बोल के एक सौ आठ बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करके वह प्रसाद खा लीजिए, इससे आपको बड़ी शक्ति मिलेगी। साथ ही इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करते समय शिवलिंग का अभिषेक का जो जल है वो ला करके घर में जरूर छिड़कें। बहुत ही पवित्र जल होता है, घर की सारी व्याधाएं दूर हो जाती हैं। mesh rashi, vrashabh rashi, Mithun rashi, singh राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि और कुंभ राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। नंदी जी के कान में आपको अपनी इच्छा इस दिन जरूर बोलनी है ekadashi के दिन, ऐसे आपकी मनोकामना पूरी होगी। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।